नगभक्तीन देशक के बाद भारतिय सेना को नई तोपे मिलने जा रही है जी हाँ देश की सबसे बड़ी आर्चिलरी धनुश में ये खुबिया है जिसमें तोप धनुश एक मिनिट में तीन फायर करती है और देर घंटे तक लगातार गोले दागने में सक्षम है और इसमें अपग्रेटिड कम्यूनिकेशन सिस्टम भी लगाया गया है धनुश सेटलाइट के जरीए ना केवल दुश्मन के ठिकानों की पोजीशन हासिल कर सकती है बलके खुद गोले लोड कर फायर करने में भी सक्षम है 38 किलोमीटर दूरी तक निशाना साधने वाली इस एक मात्र गन की तैनाती पाकिस्तान और चाइना से लगी सरहदों पर की जाएगी 1990 में वो फोर्स के बाद अब जाकर कोई बड़ी गन सेना को सौपी जा रही है इस दोरान आयुद निर्माणी बोर्ड याने सेना और जी सी एफ के वरिश्ट अधिकारी भी मौझूद रहेंगे